हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों मैं हूं नरेंद्र, मेरे चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको एक अलग टॉपिक पे वीडियो लेके आया हूं और इसके लिए मुझे बहुत से कमेंट आते हैं, इसके लिए वो लोगों का बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आता है, जिसके लिए मैं सोचा कि इस पर एक वीडियो बना दूं मैं। कंप्यूटर में घर बसा कर रहने वाले temp file आखिर होता क्या है? ये लोगों का बहुत क्वेश्चन आता है कि टेम्पोरेरी फाइल, उनका laptop स्लो होता है, मुझे क्वेश्चन करते हैं, मैं उनको बोलता हूँ टेम्पोरेरी फाइल के फोल्डर जो भी उसमें फोल्डर में फाइल है वो डिलीट मार दीजिए, वो डिलीट कर देते हैं। बाद में फिर उनका मैसेज आता है कि मैंने डिलीट कर दिया था फिर से आ गया। तो इसके लिए मैं सोचा क्यों ना एक इस पर एक वीडियो बना दूँ, क्योंकि बहुत से लोगों को तो पता है लेकिन बहुत से लोगों को नहीं मालूम है कि टेम्पोरेरी फाइल है क्या है। फाइल जो उसके अंदर जो जितने भी फाइल्स है वो डिलीट मार देते हैं, फिर से वो क्रिएट हो जाता है, क्यों हो, होता है, कैसे होता है, बार बार कैसे आ जाता है। तो इसीलिए मैं आज सोचा कि उस टॉपिक में एक आप वीडियो बना दूँ कि ये जो टेम्परेरी फाइल जो आ, आ, हमारे कंप्यूटर या laptop में घर बना के रहता है वो मतलब वो वो क्रिएट कैसे होता है और उसके डिलीट करने से कोई नुकसान होने वाला है कि नहीं, आपका डेटा वगैरह का कोई प्रॉब्लम करेगा कि नहीं। वैसे दोस्तों देखेंगे ना टेम जो temp file होता है उसको टेम्पोरेरी फाइल भी कहते हैं। कंप्यूटर में होने वाले जो temp file कई जगहों से बनते हैं। कंप्यूटर या laptop में जब हम कोई भी चीज़ डाउनलोड करते हैं, कोई भी एप्लीकेशन फाइल या डॉक्यूमेंट खोलते हैं तो हमारे सिस्टम में उसकी एक temp file बन जाती है। इस बात में कोई दो राय नहीं है कि आज के समय में ये पूरी दुनिया कंप्यूटर की मदद से ही चल रहा है। हमारी जो दिनचर्या मौजूदा ज़िंदगी से जुड़ा हर एक काम कंप्यूटर के साथ जुड़ा है। हालांकि ये ज़रूरी नहीं कि कंप्यूटर से कंप्यूटर होने पर वाले सभी काम आपकी आंखों के सामने ही हों। आपकी आंखों के सामने कंप्यूटर का इस्तेमाल या तो आप खुद अपने काम के लिए करेंगे या फिर आप अपने दफ्तर या कंप्यूटर इस्तेमाल को मतलब करेंगे। अगर आप कंप्यूटर या इस्तेमाल करते हो तो फिर आपको उसमें आने वाली दिक्कतें से भी अब अच्छी तरह वाकिफ़ होंगे। जब किसी ज़रूरत काम के बीच आपको कंप्यूटर स्लो हो जाए और हैंग होने लगे, तो यानी कि कंप्यूटर आपका रुक रुक के चलने लगे, तो आपका वो उस टाइम पे दिमाग बहुत ख़राब हो जाएगा कि ये मतलब कि इतना ये laptop इतना महंगा का इतना टाइम ही हुआ स्लो होने लगा, हैंग होने लगा, तो लाजमी है वो टाइम पे दिमाग तो ख़राब होगा ही होगा। तो लोगों का यही सवाल होता है कि कंप्यूटर में क्या होती है temp file. होने वाली temp file कई वजहों से बनती है। जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि ये जो एप्लीकेशन कोई भी हम डाउनलोड करते हैं, कोई भी एप्लीकेशन हम इंस्टॉल करते हैं, फाइल या डॉक्यूमेंट खोलते हैं, तो हमारे सिस्टम में उसकी एक temp file बन जाती है। ये temp file computer की हार्ड डिस्क में जाकर सेव हो जाती है। ऐसे ही रोज़ाना हमारे सिस्टम में सैकड़ों टेम्प फाइलें बनती रहती हैं और हार्ड डिस्क में जाकर सेव हो जाती हैं। हार्ड डिस्क में सेव होने की वजह से हमारा जो सिस्टम काफ़ी स्लो हो जाता है और हमें काम करने में काफ़ी दिक्कतें आने लगती हैं। ऐसे में इन temp file को डिलीट करने में ही फ़ायदा होता है। यदि हम यदि हम अपने सिस्टम में इकट्ठा हो रही temp file को समय समय पे डिलीट करते रहें तो हमारा सिस्टम कभी स्लो और हैंग नहीं होगा। इसे ये मतलब ये काम करने में किसी तरह की कोई भी समस्या मतलब आपको जो स्लो होने की समस्या वगैरह आती है, अगर आप कंटिन्यू डिलीट करते रहेंगे तो कोई भी समस्या आपको नहीं आएगी।
बहुत से लोगों का क्वेश्चन होता है कि कंप्यूटर में मौजूद हज़ार जो हज़ारों की संख्या में temp file delete करने से क्या हमारा कोई डेटा में नुकसान होगा क्या? तो दोस्तों आपका मतलब डिलीट करने से आपके सिस्टम पर किसी भी प्रकार का कोई बुरा असर नहीं पड़ता है। temp file delete करने से किसी तरह का कोई भी नुकसान नहीं होता है लैपटॉप को, बल्कि इसके कई फ़ायदे होते हैं। temp file delete करने से न सिर्फ आपका जो हार्ड डिस्क का लोड होता है वो कम हो जाता है, बल्कि आपका सिस्टम पहले के मुकाबले काफ़ी अच्छा और स्पीड में चलने लगता है। temp file hard disk में जाकर सेव हो जाते हैं, जिससे हमारा सिस्टम स्लो हो जाता है और इसे डिलीट कर देने में हमारा सिस्टम का एक बार तेज़ी से मतलब काम करने लगता है। इसीलिए जो टेम्प्रेरी फाइल है वो आपको डिलीट करना बहुत ज़रूरी है और आपको थोड़े थोड़े टाइम में आप चेक करते रहिए आपने क्या मतलब आप जैसे ही आप कुछ डाउनलोड या कुछ आप वर्क करेंगे तो आपका temp file create हो जाता है। इसलिए आप थोड़े थोड़े टाइम में चेक करते रहिए आपका कितना क्रिएट हुआ है, आप वहाँ से डिलीट कर दीजिए। और भी जो सिस्टम होते हैं फास्ट करने के लिए उसका मैंने कुछ ट्रिक होते हैं, मैंने वीडियो डाल के रखा हुआ है, आप वहाँ से भी देख सकते हो। बट ये मैं ना मैं मेरा जो टॉपिक था वो temp file के लिए है, क्योंकि बहुत से लोगों का सवाल रहता था temp file आता कैसे है, मैं डिलीट करता हूँ फिर से आ जाता है। बहुत से लोग तो डिलीट करने के टाइम पे ही मैसेज मुझे तुरंत मतलब कमेंट कर देते हैं, मैं डिलीट कर रहा हूँ, बोल रहा है यस या नो, मैं अगर यस कर दिया तो मुझे कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो जाएगा। तो नहीं दोस्तों, कुछ प्रॉब्लम नहीं होता है। आप टेम्पोरेरी फाइल एक जो होता है टेम्प होता है, एक होता है आगे पीछे परसेंटेज लगते हैं, बीच में टेम्प लिखा रहता है, वो होता है। दो टेम्प मतलब कंप्यूटर या लैपटॉप में दो टाइप के टेम्प का आपको फोल्डर मिलता है, तो उसके अंदर आ, आप पूरे फाइल डिलीट कर दीजिए। कुछ फाइलें जो होती हैं वो डिलीट नहीं होती हैं तो उसको आप स्किप कर दीजिए। तो और ये डिलीट कैसे करने का मैंने उसका एक छोटा सा वीडियो भी बनाया है, आपको वो दिखा देता हूँ आपको डिलीट कैसे करने का। तो आप समझ ही गए होंगे कि जो temp file होता है वो क्रिएट कैसे होता है और उसको डिलीट करने से कोई भी हार्म नहीं होता है। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको एक छोटा सा वीडियो भी दिखा देता हूँ temp file कैसे डिलीट करते हैं। और हाँ दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मुझे सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन पर क्लिक कर देना, क्योंकि मैं YouTube related computer, laptop, hard hard software वगैरह अनबॉक्सिंग लैपटॉप का लेके आते रहता हूँ, उसका बेनिफिट आपको ज़रूर मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको ये छोटा सा वीडियो दिखा देता हूँ temp file delete कैसे करते हैं।
तो temp file delete करने के लिए आपको विंडोज़ प्लस are पे क्लिक करना है दोस्तों, और आपका इस तरह से आएगा। आप वहाँ पे टी ई एम पी डाल दीजिए, इंटर कीजिए, आपका ढेर सारा यहाँ पे टेम्प का फाइल दिखेगा जो आपको डिलीट करना है। आपको क्या करना है, सिलेक्ट और कर लीजिए। सिलेक्ट और करने के बाद में शिफ्ट प्लस डिलीट कर दीजिए। शिफ्ट प्लस डिलीट करने से बेनिफिट ये होगा कि आपका वो रिसाइकल बिन में नहीं जाता है, आपका डायरेक्ट वो डिलीट हो जाता है। तो कुछ फाइलें होती है जो डिलीट नहीं होती, उसके लिए आपको बॉक्स पे क्लिक करके स्किप नाव कर देना है। आपका जैसे ये डिलीट नहीं होगा, मैं इसको स्किप कर दूंगा, क्योंकि ये आप कितना भी ट्राई करेंगे ये डिलीट नहीं होगा, ये विंडोज़ में रन रहता है। तो दूस-, दूसरा क्या है, आपको परसेंटेज टेम्प, इसके बाद में परसेंटेज डालना है, यानी कि विंडोज़ are पे क्लिक कीजिए, फिर से वही सेम आपको डालना है, percentage plus temp plus percentage, फिर इंटर कीजिए, आपका इस तरह से आएगा। फिर आपको उसको डिलीट कर दीजिए, कंट्रोल ऑल करके शिफ्ट प्लस डिलीट पे क्लिक कर दीजिए, आपका कुछ फोल्डर बचेंगे वो डिलीट नहीं होगा, आप उसको स्किप कर दीजिए। तो ये रहा आपका टेम्पोरेरी फाइल डिलीट करने का तरीका। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हो, मुझे सब्सक्राइब जरूर कर देना, बेल आइकन पर क्लिक कर देना। Thanks for watching.